अभी काबुल एरपोर्ट के बाहर जो दो धमाके हुए हैं इससे कई सारे मैसेच सामने आते हैं सबसे पहले जो अमरीका की स्ट्रेटीजी थी तालिबान से बात करना और बाहर निकलना वो एक अच्छी स्ट्रेटीजी नहीं थी दूसरी बात बाहर निकलने की बात सही है लेकिन प्लान तो सही होना चीजिए था जो इवैकुएशन प्लान था वो भी सही नहीं था अगर आप एरपोर्ट पे बैठे हैं पूरा रस्ता सिक्यूर नहीं है तो लोग एरपोर्ट पहुँचेंगे कैसे तो आफ़िसली हो दो डिले हो गई तीसरी बात आईएस आईएस अटैक करेगा ये इन्फरमेशन सभी के पास दी बहुत सारे देशों नहीं दी थी बहुत सा तालिबान ये गारंटी कभी नहीं दे सकता कि उसकी जमीन से टेररिस्ट बाहर नहीं जाएंगे और बाहर अटैक नहीं करेंगे ये बात मेरे विचार से समझ में आज आनाई चाहिए और बहुत सारे प्लैनर्स को इसके उपर बहुत सारे जवाब देने की जूर चाहिद प